अंबाला जिला के ग्रामीन आचल को अब 15 अगस्त से 24 घंटे बिजली मिलेगी इसकी जानकारी बिजली विभाग की चेयरमें शत्रू जीत कपूर ने सरपंचों के साथ मिटिंग करके दी है उन्होंने बताया कि 15 अगस्त से अंबाला पंचकुला के बाद 24 घंटे बिजली मिलने वाला दूसरा जिला हो जाएगा अंबाला के साथ गुडगाव जिले में भी कार्य तेजी सेज़ जारी है मारा गाव जगमक गाव योजना के अंतरगत अंबाला पंचकुला के बाद प्रदेश का ऐसा दूसरा जिला बन जाएगा जहां 15 अगस्त से 24 घंटे बिजली मिनी शुरू हो जाएगी इससे पहले गाव को 15 से 12 से 15 घंटे ही बिजली मिलती थी इसकी जानकारी आज बिजली विभाग के चेर्में शत्रू जीत कपूर ने गाव के सरपंचों के साथ मिटिंग करके दी और जानकारी दी कि यहां के लोग ने तो बिजली चोरी करते हैं और बिल भी पुरा भरते हैं इसलिए अंबाला को मारा गाव जगमक गाव योजना के लिए 24 घंटे बिजली देने के लिए चुना गया है इस वरान चुनए हुए नुमाइंदों को जागरूप भी किया गया कि बिजली चोरी करने और बिल भरने के नुफसान किने भुगतने पड़ते हैं आजाड टिवी न्यूज के लिए अंबाला से क्रिशन बाली की रिपोर्ट देखिए महरा गाव जगमक गाव स्कीम के तहत अभी तक 100 फीडर प्रदेश में जिनमें 507 गाव हैं उनको पूरी तरह से 24 घंटे के शेडूल पर लाया जा चुका है और पंचकुला जिला पहली जनवरी 2017 से पंचकुला जिला के सभी 272 का हम 24 घंटे के जो सिटी शेडूल जो अर्बन एरियाज में जो हम शेडूल देते हैं उसके मताबिक महां बजली के आप उर्ती की जा रही है